मूवी स्टार्ट होती है और हमें हमारा मेन गारेक्टर जेम्स दीखता है जेम्स के अपार्मेंट पर एक गुंडे जैसा उसका ही होम ओनर आता है जेम्स ने बहुत सारे मेहनों से पैसे नहीं दिये होते है तो इससे वो पैसे मांगता है जेम्स कहता है आज दिन खत्म होने से पहले पूरे पैसे में तुम्हारे चुकते करतूंगा इसके बाद जेम्स हमसे बात करने लग जाता है यह हमसे कहता है कि मैं आगे का कुछ ना कुछ तो देख सकता हूँ इसे जादा कुछ मालूम नहीं पड़ता पर इसके बाद थोड़ा साथ 10-15 मिनिट तक क्या होने वाला है यह उसे समझ में आने लग जाता है थोड़ी सी वीजन सी से आती है यह हम से कहता है कि एक कौन्टन विजिस की थेरी है अलग अलग टाइम की फ्रिक्वेंसी में एक रिपल इफेक्ट आता है इसी वज़े से यह कुछ भी देख सकता है एक सिंपल लाइग्वेज में कहता है कि मेरे जो एंटिना है यह बहुत ही स्ट्रॉंग है जेम्स फिर हमें एक बार में आता हुआ दिखता है वहाँ से वो बॉटल लेता है और स्ट्रीट में आता है स्ट्रीट में आने के बाद उसे फिर से एक वीजन आती है इस वीजन में उसे दिखता है कि उसे बहुत सारे पैसे अब मिलने वाले है एक वालेट से पेसे निकाल रहा होता है अब James देखने लग जाता है स्टीट पर खाऊ उसके साथ ही हो सकता है यहों देख रहा होता है आगे चलता है दूसरे मालूम बढ़ता है कि एक लड़की को एक आदमी तंग कर रहा होता है इस लड़की को जबरदिसी करने कोशिश कर रहा होता है तो James यहाँ आजाता है यह आदमी और James के फाइट हो जाती है तभी और एक लड़का यहाँ आजाता है इस लड़के ने जैकेट पहना होता है James फिर इन दोनों को कंट्रोल करने कोशिश करता है जैकेट वाला लटका तो नीचे गिर जाता है और जो बड़ा वाला आता है यह जेम्स को बहुत ही जोर से पंच करता है जेम्स जमिन पर पढ़ जाता है तो जेम्स की दारू की बॉटल लेकर वो बड़ा साथ में भाहा से चला जाता है इसके बाद James को मालू होता है कि यह जो आदमी था इसका wallet नीचे गिर गया है यही पेसे इसे मिले थे यह उसकी vision थी जिस लटकी को आदमी छेड़ रहा था इसका नाम Angela था यह हमारी next main character है James के नाक से खोना आ रहा होता है तो Angela उसे tissue वे पर दे दिया उससे पूछती है क्यों तुमने मुझे help की James उसे कहता है कि मुझे लगता है कही मैंने तुम्हें देखा है Angela इस पर believe नहीं करती यह कहती है कि line यह थोड़ी भी original नहीं है James बोलता है कि मैं सचूज में seriously कह रहा हूं James को vision आई हुए होती है जिसमें वो Angela के साथ है उसके साथ वो हस रहा है उसके साथ वो घोम फिर रहा है यह सब उसे इस vision में दिखी हुए होती है James जब Angela से बात कराता है तब और उसका एक friend आ जाता है इसका नाम होता है Sal Sal अब यह भी अपने friend Terry के साथ जेल से बाहर आयो होता है अब वो James से मिलता है James भी इसे देखकर बहुत ही खुश होता है यह James से पुछता है कि क्या तुम अब काम नहीं कर रहे हो James जोता है illegal कामों के लिए उसे बुलाया जाता है अब Sal James से कहता है कि boss ने तुम्हें बुलवाया है हम दोनों हैंग आउट कर सकते एंजला भी इस पर वो सोचे कि हैसा कही थी है और इसके पाथ James चला जाता है और वह दिखता है कि James उसके boss के आ गया है James का boss Ray यह carpet sale वगरा करने कि उसके factories होती है इसके back end में वो cooking वगरा sale करता है James को Ray अपने office में invite वगरा करता है और यहाँ James, Ray, Sal और उसका friend dairy यह सब लोगों थे Ray फिल James को उसका काम बताता है वो कहता है कि मेरे पास diamonds है निकाल कर उसे दिखाता है इसे बोलता है कि जो diamonds है यह उन्हें आफरिया से मंगवाए है यह मुझे sale करने है और मुझे इससे commission मिलने वाली है Ray James को कहता है कि अगर तुमने 100% successfully deal कर दी तो मैं तुमें 100k dollars दूँगा Ray को बता होता है कि James को vision आती है Ray उसे पुछता है कि तुमारी vision इसके बारे में तुमें क्या कर रही है James को जो vision आती है यह अची नहीं होती फिर भी James कहता है कि मुझे अब दिकरा है कि यह handout हो चुका है यानि कि deal successful हो चुकी है Ray पर खोश हो जाता है अब James यह diamonds लेकर यहाँ से चला जाता है नेक सिन में हमें दिखता है कि James अपने घर पर होता है वह आपर एंजला आती है एंजला उसे कहती है कि वह आदमी तुम्हारी बॉटर लेकर गया था उसके लिए इसने beer लाई होती है इसके बुछती है कि क्या हम hangout कर सकते है James भी इसके लिए मान जाता है एंजला को इसका shower यूज़ करना होता है यह बहुत दिनों से road पर होती है और इसे नहाना होता है एंजला जेम्स का घर देखती है जेम्स के घर पर एक board होता है ज़र बहुत सारी चीज़े लिखी होती है James को हमेशा जो vision आती है इसके बारे में वह लिखता रहता है एंजला जेम्स के parents की भी एक photo देखती है James कहता है कि यह मेरे foster parents है इस photo में Elliot होता है जिसने James को gode लिया था इसके बाद एंजला और जेम्स टैरेस पर hangout कर रहे है यह हमें दिखता है James एंजला के parents के बारे में पूछता है एंजला के थी है मैं जो कोई भी parents जगरा नहीं है एंजला फिर बोलती है कि जो life है यह मुझे लगता है कि यह मेरे उपर है मैं जीस तरह से चाती हूँ उस तरह से मैं इसे जी सकती हूँ James कहता है कि तुम्हें जो भी चाहिए होगा यह तो यह मिल जाए यह उसे अच्छी विश्यश करता है इसके बाद यह दोनों घर में आ जाते हैं घर के बाहर हमें दिखता है कि सैल और टेरी दोनों है इन दोनों का प्लान अब हुआ है कि उनका जो बॉस हेर है इसे वो डबल प्रॉस करने वाले है टेरी अभी अभी जेल से चुटा है कि लाइफ में एक बार मेरे साथ कुछ ना कुछ तो सही हो जाए इसके पीछे इसका एक स्ट्रॉंग मोटिवेशन होता है जेम्स जब घर पर आता है तो उसे और एक वीजन आती है इस वीजन में वो मर चुका है और कहा वो मर रहा है ये सब उसे दिख जाता है इसका बात दर्वाजा कोई खोल रहा है जेम्स को दिखता है जेम्स जर जाता है एंजला के पास जाता है एंजला बात्रूं में होती है तो कबड़े बहेंती है और इसके बाद ये दोनों खिटकी से बाहर निकल जाते है ये भागते भागते अपनी गाड़ी तक आ जाते है सैल और टेरी इतनी जल्दी इनका पीछा नहीं कर पाते गाड़ी में James उसके पास जो डाइमन होते है इसे वो चेक करता है एंजला उसे बचती है कि डाइमन्स क्या है James को इसके बाद और एक वीजन आ जाती है वो अप कहा जाने वाला है कि सुर मोटेल पर रुखने वाला है और असे एक स्रीट साइन दिखता है एंजला उसे कहती है तुम कहा चले गए थे तुम जोना उट हो चुके थे James को उसने पहले भी होता हुआ दिखा है James कहता है मैंने तुम बताया तुम बिलिव नहीं करोगी James को वीजन में इसके पास अब पुलिस आने वाला है यो से दिखता है James एंजला को गाड़ी रोकने के लिए गयता है James कहता है कि यो जो पुलिस है अब हमारी कार के बारे में इंक्वारी करेगा पुलिस फिर्वा आता है और जो उसने कहा था यही होता है एंजला फिर James से पुछते है कि यह कैसे हो गया तुम मुझे क्या कुछ बता नहीं रहे हो हमारे साथ जो भी सब हो रहा है इसके बाद यह डिनर करने के लिए एक रेस्टॉर्ण में आ जाते है एंजला फिर James से पुछती है कब तुम्हें वीजन साना स्टार्ट हो गया था James कहता है कि मैं जब साथ साल का था मेरी मदर मरने वाली थी तुम्हें दो मैने पहले से बता था एंजला पुछती है कि क्या तुम्हें अपनी मदर को सेव करने का ट्राय किया था James कहता है कि तभी मुझे मालूम नहीं था इन सब विजन्स का मिनिंग क्या है यह मुझे उसके बाद पता चला था James कहता है कि मैंने इससे बहुत चेंज करने कोशिश की है मेरे साथ जो होने वाला है यह जो विजन्स होती है यह हमेशा से सही होती है अब मुझे पता चल चुका है हमारे लाइफ में हमारे साथ जो होता है यह सब फिक्स्ट है हम इसे चेंज नहीं कर सकते एंजला एक अलग बिलिव पे चलती है उससे लगता है कि अपनी लाइफ वो खोच चूस करती है यह फिर कहती है कि मेरे साथ जो सब हुआ था इसका बच्पन भी बहुत इकटिया था क्या यह सब फेटेड था James उससे समझाने के लिए कहता है कि हमारे पास यह जो मूमेंट है यही सिर्फ है इसे हम सीच कर सकते है इस मूमेंट में हम जी सकते है टाइम ट्रैवल की स्टोरी में एकलिप्टा हुआ सच हमें इस मूवी में बता चलता है इसके बाद हम देखते हैं कि एंजलो और James अपने मॉडिल पर जाते हैं जब वो अंदर आते हैं तो उनके हीरे गायव होते हैं आप James अपने बॉस के पास नहीं जा सकता उसे बता नहीं सकता कि उसकी आदमी ने उससे डबल क्रॉस करनी कोशिश की थी James को फिर आइडिया आता है कि उसे अपने फॉस्टर पैरेन के पास जाना है एंजलो को कहता है कि इलेट ने मुझे बच्पन से बहुत ही हेल्फ किये इलेट को सब कुछ पता होता है कि James के साथ क्या होता है James इलेट के पास आता है तो सप्राइस्ट होता है James का फेस देखकर इलेट को पता चल जाता है कि यहां कुछ ना कुछ तो कर पड़े उससे पूछता है कि क्यों तुम यहां आये हो तुमारे साथ क्या हुआ है James कहता है कि मैंने मेरी डेट दिखी है इलीट को मालूम है कि James को लगता है कि वो अपने फेट चेंज नहीं कर सकता पर इलीट उसे कहता है कि हर वक्त तुम तुम तुमारे फेट चेंज कर सकते हो तुम यह वीजन में दिखता है कि तुमारे साथ ही होने वाला है तो इसके बाद तो तुम बहुती डम डिसिजन्स लेते हो अच्छे से अगर तुम डिसिजन्स लोगे तुम यह चेंज कर पाओगे पर इलियेट का बिलिव फाम होता है कि वो चेंज नहीं कर पाएगा इलियेट फिर उससे पुछता है कि कहा तुम मरने वाले हो क्या यह होने वाला है James इस घर को देखता है तो उसे पता चलता है कि यही घर है जहाँ वो मरने वाला है इलिए James को कहता है कि अभी के अभी तुम यहाँ से निकल जाओ अगर निकल गए तो यह कोई भी प्रॉल्लम ने आएगी James यह मानने के लिए रेड़े नहीं होता James बाहर जाकर स्मोक करने लग जाता है एंजला एक घर देखने लग जाती है James बसन से पेंटिंग्स बनाता था इस पेंटिंग में उसे एंजला भी दिखती है इस पेंटिंग्स में एंजला को उसकी ड्राइंग दिखती है एंजला फिर बाहर आती है उसे पूछती है क्या तुम्हें पता था कि मैं इसका पार्ट हूँ जेमस कहता है कि तब मैं छोटा था तब मुझे कैसे पता हो सकता है एंजला जेमस को कहती है कि पहली बार जब हम स्टीट में मिले तो भी मुझे लगा था कि हम दोनों एक दूसरे के लिए फेटेड है तुमने बोला था कि तुम्हें लगता है कि तुमने मुझे कही देखा है मुझे भी ऐसा ही लगा था एंजलो से कहती ही कि हमें ड्राइ करना चाहिए इस फेट को चेंज करने के लिए अंजला फे जेम्स को किस करती है और इसे कहती ही कि चलो यहां से हम निकल पड़ते हैं यह दोनों जब जा रहे थे तम यहां में दिखता है कि रे सैल और टेरी यह सब यहां आ चुके है अब जेम्स का बोस रे इस पर बहुत ही चीड़ गया था है रे जेम्स को कहता है कि क्या तुम मुझे डेबल क्रॉस कर रहे थे यह दायमंड तुमारे नहीं है यह तो मेरे भी नहीं है मैं सिर्फ इसकी डील कर रहा था गर मेरे पास यह दायमंड नहीं होंगे तो लोग मुझे भी मार देंगे James कहता है कि मेरे पास diamond है पर किसे ने वो चोरी कर लिये है Ray James को बहुत ही मारने लग जाता है Angela कहे रहे होती किसी कुछ भी मालूम नहीं है कि सब को सच कह रहा है Ray फिर Angela को पकड़ लेता है Ray अपने आदमियों से कहता है कि James और Elliot को नीचे जाकर burn कर कराओ नीचे फिर store room में James और Elliot को burn कर दिया जाता है Ray फिर Angela से बात करतियों में दिखता है तो कहता है कि तुम जब इसके life में आई तब से सब change हो गया है James ने कभी मुझे double cross करने कोशिश नहीं किया मुझे मालूम है कि तुम जानती हो कि diamond का है Ray अपने आदमियों को पुरा house चानने की order देता है Ray जब Angela से बात कर रहा होता है तो ये बाहर उसे खुश सुनाए देता है अपने आदमी टेरी को बाहर भेजता है Terry जब ये चेक कर रहा होता है तो टेरी की आवाज ही नहीं आती Ray जब एक खिड़की से देख रहा होता है तो खिड़की पर गोली चलती है Ray अप सावदान हो जाता है Ray को लगता है कि जिन आदमियों से इसने diamond ली थे उसे मारने के लिए आया है Ray जब इन सब में disturb होता है तो Angela एक knife लेती है इस knife से और Ray को मारने वाली होती है तभी और एक gunshot हमें सुनाई देता है Angela अब इस पर वार करती है पर Ray एक पेंचान लेता है अपनी gun से Angela को मार देता है James basement ने होता है और यह सब सुन रहा होता है Angela की चीक उसे सुनाई देती है यह यही रोने लग जाता है यहाँ पर Elliot भी होता है Elliot James को कहता है कि बहुत सारी चीज़े तुम्हें मालूम नहीं है एक वो injection लेता है और James को लगा देता है injection लगाते होए Elliot उसे कहता है कि इन सब का absence बनने लग जाएगा कास मैं तुम्हें यह सब समझा बाता तुम्हें सब कुछ समझी जाएगा यह injection जब James को लगता है तो time travel करकर वो past में Elliot के ही apartment में आ जाता है यह 1984 का period है James को जब syrup के बारे में Elliot को कहता है तो Elliot को बिलिव नहीं होता Elliot फिर इस सब syrup के बारे में उसे सब कुछ समझाता है Elliot एक scientist था यह एक syrup पे काम कर रहा था यह जो syrup था यह चुहें पर इन्होंने टेस्ट किया था यह जब इन्होंने टेस्ट किया तो यह चुहा time travel करकर अलग time में चला गया था जब वो अपस आया तब उसे मालूम था कि उसके साथ next क्या होने वाला है James फिर पूछता है कि क्या मैं तुम्हारे experiment का part था क्या इसलिए तुमने मुझे गोद लिया था Elliot कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है तुम मुझे future से मिलने के लिए आये थे और तुमने मुझे बोला था कि मुझे तुमारे छोटे self को ढूणना है इसलिए Elliot ने छोटे James को ढूणना था और उसे उसने गोद ले लिया था यहावेर हमें दिखता है कि छोटा James वहाँ आ चुका है Elliot उसे चुलाने के लिए नीचे ले कर जाता है James फिर पूछता है कि मुझे लगता है कि इस आत्मी को मैंने कही देखा है मैं मेरे सबने में इसी दिखता हूँ यह लेट उसे कहता है कि इस प्रेजर में तुम जीओ यही तुमारी लाइफ है यह कहिकर उसे सुला कर अफ यूजर के James के पास वहा चाता है अब जब James इलीड से बात कर रहाता है तो उससे पता चल जाता है कि बचपन से उसे जो सब विजन्स आ रही थी यह उसकी मेमरीज थी इसने टाइम टावल किया था इसी वज़े से एक साइड इफेट उसे बचपन से सब कुछ याद आता रहता था पर James की फिर याद आता है कि उसे हमेशा से लगता था कि वो कुछ भी चेंज नहीं कर पाएगा उसने देखा था कि वो मरने वारा है पर ऐसा नहीं हुआ James के प्लेस पर Angela ही मर गई है James फिर कहता है कि हम इसे बदल सकते है हमें इसे ट्राइ करना चाहिए इलियर्ट भी मानता था कि वो चेंज नहीं कर सकता पर James को अब पूरी तरीके से Angela को बजाने के लिए ट्राइ करना है इलियर्ट फिर उसे फिर से सिरप देता है और कहता है कि जाधा तुमें इसी यूज मत करो और हमें इस अपरेजन में रहना बना तुमें तकलीफ हो सकती है James पर अपने माइंड से रिसर्ड करता है कि उसे कहा जाना है और वहाँ पहुच जाता है यह अब अपने अपार्मेंट पर आता है Sal और उसका फ्रेंड यह दोनों अब उससे लूटने के लिए आने वाले है यह अब होने वाले है James उसके apartment में होता है और वही छिप जाता है जब Derry इसके apartment में घुशता है तो अब उन्हें distract करनी के लिए ये Cell के पास जाता है और Cell के से fight लेता है ये Cell को भगाता है और एक जगा पर ये छिप जाता है Cell और Derry ये दोनों इसके पीछे लग जाते है एक जगा पर आकर James अपने आपको inject कर लेता है और फिर से time travel कर लेता है हमने movie में firstly देखा था कि Angela और James पहली पार जब apartment से भाग रहे थे तो वो एक्चुन में भाग गए थे इनका किसी ने पीछा नहीं किया था अब मैं पता चला है कि वहाँ दूसरा future वाला James था इसने उन्हें वहाँ से भागने में मदद की थी अब मैं दीखता है कि James जो है ये time travel करकर model की हाँ चुका है जब वो बिसले जगा से भाग रहा था तो model की जो कीज थी ये उसके गूम हो चुकी थी ये सैल को और टेरी को मिल चुकी थी जब James अपने hotel तक पोचता है तो वहाँ उसे सैल और टेरी भी मिल जाते है इसके कीज इनके पास होती है सैल अब James को convince करने कोशिश करता है को कहता है अगर तुम हमारे pen में शामिल हो जाओगे तुम्हें कोश भी वरी करने के ज़रूद नहीं पड़ेगी तुम्हें directly में पैसे नहीं दे सकता पर तुम्हें hero का कुछ पाट दे सकता हो ये बहुत ही जादा है तुम्हें deal ले लेन चाहिए James कहता है बहुत से में गद्दानी नहीं कर सकता James किसी भी हालत में अपनी integrity maintain करेगा इस तरह का आदमी होता है James में जो हीरे रखे हो जोते है ये हीरे अब इससे ही छीन लेते है ये दोनों जब यहाँ से जा रहे होते है तो James इंपर जपक परता है जल्दी से इनसे हीरे लेता है और कार में बेटकर आगे चला जाता है इन दोनों को लगता है कि बॉस के पास जाना है पर अभी ने पता चलता है कि James अलग direction में गया है figure out करते है कि इसके uncle के पास से गया होगा movie के first में जब यह सब हो रहा था तब हमने देखा था James और Angela जब अपने hotel पर आये थे तब हुने देखा था कि वहाँ diamonds नहीं है यह जो diamonds है यह future वाले James लेकर गया है जाकर इलियट के पास आता है इलियट को सब कुछ समझाता है जो diamond इसके पास है यह वो इलियट को दे देता है दिखेता है कि अब मेरा बॉस वेकरा सब कुछ लोग यहाँ आने वाले है जब वो यहाँ आएंगे तो diamond उसे दे देना इसे एंजला की जान बस सकती है इलियट है diamond छुपा देता है अब हमें दिखता है कि प्रेजिन की James और एंजला आ जाते है जिस तरह से जो सीज़े हो रही थी वो वेस्से होती है जब James का बॉस रे वेकरा सब लोग आते है तो वो आते हुए ही एलियट को मारते है एलियट उन्हें diamond देता इसके पहले ही वो unconscious हो गया था James को एंजला को किसी भी हालत में बचना है तो फिर्चर वाला James अब बहार आ जाता है हमने देखा था कि रे को खिड़की से बहार से आवाज आई थी यह आवाज James भी छुपकर सुनता है जैसा हमने पहले देखा था यह gunshot सुनाएं देता है पर यह जो gunshot था यह James नहीं चलाया James को Angela को बचना है तो खिड़की वर वो गोली चला था है गोली चलाने के पहले ही इसे ही गोली लग जाती है इसका निशाना चुक जाता है अब यह इंजोर हो चुका है यही गिर जाता है और फिर से ही सिरप इसे खुद पर इंजेक कर रहता है अब जो है सेकंड फ्यूचर वाला जेम्स था ये फिर से पास्ट में आ जाता है पास्ट में आ जाने के बाद दिन की शुरुवात थी तब ये पहुच चुका है इसे अब लगता है कि अगर वो एंजला से नहीं मिला तो कोई भी प्रॉल्लम नहीं आएगा मूवी के फर्स्ट में जब एंजला को जेम्स बचा रहा था तब हमने दिखा था कि वहाँ जैकेट वाला एक लड़का था ये फ्यूचर का ही जेम्स था वो एंजला से मिलना बाय इसके को कोशिश कर रहा था ये कुछ भी इसका सकसेस नहीं हो पाया फिर से हमें रात में ये थर्ड वाला फ्यूचर वाला जेम्स इलिएट के घर पर आया हुआ है ये दिखता है इलिएट से बात करता है मैं कुछ भी बदल नहीं सकता इलिएट को समझ में नहीं आता जेम्स कहता है कि मैं अलग फ्यूचर से आया हूँ इलेड उसे motivate करता है, केहता है, कि तुम्हें हार ने माननी है, तुम्हें इसे बदल सकते हो, और तुम्हें try करते रहना है, अब हम फिर से देखता है, कि रेक को आवाज आती है, कि बाहर कोई है, अपने आदमे Terry को बाहर भेचता है, यह जो आवाज थी, यह थर्ड वाले future मे टेरी इन दोनों के fight चल रही थी और इनों ने जो गोली चलाई थी ये James को लग गई थी इसी वज़े से second वाला James एंजला को बचा नहीं पाया था अब में दिखता है ये third time future वाला James अंदर आ जाता है एंजला को उसका बॉस रे जब मारने वाला था तो ये गोली अपने आप पर ले लेता है इसके boss को बहुत ही बुरा लगता है ये खेता है कि तुम तो अंदर lock थे उसे James को मारना नहीं होता रे आपने आदमियों से बोचता है कि ये कैसे हो गया उसके आदमी फिर रे को ही मारते थे जो diamonds होते ये रे से वो छीन लेते और वहाँ से भाग कर चले जा अगर वो चेंज कर दे थी तो James मर जाता James को बचाने के लिए अपने आपको उसने मरने दिया था यही अप James के साथ हुआ है एंजला को एक अच्छी लाइफ मिल सके इसलिए James ने अपने आपका sacrifice कर दिया है मरते मरते James फिर से अपने आपको एक syrup से इंजेक कर लेता है ये कर कर रहा था पास में James उसे मिलकर गया था इसी वज़े से इलेट ने James को गोद लिया था इसके बाद हम फेस देखते सेकंड फ्यूचर में का जो James है तो जाड़ियों में था और जिसी गोली लग गई थी इसके बाद अपने आपको इसने इंजेक कर दिया था यहाँ दो आपको इंजेक कर लेता तो फिर से पास में चला जाता इस बार वो यह नहीं करने वाला वो अब उठ जाता है और एंजला की पास आता है जैम्स ने अपनी जो डेस्टिनी थी यह बदल दी है उसने पुरा फ्यूचर ही बदल दिया है अभी उसका बॉस मर चुका है और जो फ्यूचर सेफ है एक दूसरे के साथ अब रहे सकते हैं जैम्स जो करना चाहता था अपनी डेस्टिनी को चेंज यह उसने कर दी है एक अलग सी टाइम लाइन अब बन जाती है अपने आपको इंजेक करने से जिस लूप में वो था अब इससे वो बाहरा चुका है एंजला और जैम्स अब अपनी डेस्टिनी खुद बनाएंगे यह मूवे हमें बहुत ही इंपॉर्डन लेसन सीखा कर जाती है हमें अपनी लाइफ के लिए कभी भी घिर्वप नहीं करना चाहिए हमें जो चाहिए इसके लिए हमेशा ट्राय करता रहना है हमारी जो डेस्टिनी है यह कभी भी लिखी नहीं होती किसी मूवेंट पर हम इसे चेंज कर सकते हैं यह चेंज करनी की पावर सिर्फ हमारे डिसिजन्स पर ही होती है हमें अपना दिमाग खुला रखकर सही से सब एनलाइज करकर हमारे डिसिजन्स लेने चाहिए इससे हमारी पूरी लाइफ चेंज हो सकती है इसे एक सही से मैसेज के साथ ये मूवी एंड हो जाती है मैं फिर से आपके साथ मिलूंगा एक नहीं मूवी के साथ तक के लिए थैंक्यू